आपने अभी वहां होके आए हैं और इसको जहरा सभी लोगों को एक बार आपके माध्यम से जरूर पता चलना चाहिए कि administration किस तरह से सब चीजों को ध्यान में रखते हुए कार्म कर रही है अगर आपने ध्यान दिया होगा वहाँ पे सारी live feed चल रही है जिस पे हम dynamically decision लेते हैं कि किस route पे कोई अगर problem है समश्या है तो उसको किस तरह से उसका solution किया जाए वहाँ पे सभी departments की representatives है और आगे कभी भी हमें कुछ पता चलता है कोई medical emergency होती है तो तुरत उसमें coordination हो जाता है इसके अलावा इस facility तब भी बहुत काम आएगी कि मान ली जी उपर वला ना करें कोई disaster होता है तो एक वो focal point रहता है कि जहां से आप सबको coordinate कर सकते हो चीजों को तो command and control center एक heart एक nerve center है जिससे सारे पर monitoring की जाती है this includes not only about their safety security including sanitation including उनकी और भी कोई अगर समझ्याए है तो उसको भी इसके अलावा अगर मान लीजी कोई missing है कोई trace नहीं हो पा रहा है तो वहां पे उसके बारे में उपता लगा लेते हैं पहरी बार ऐसे ऐसा हमें कश्पी में देखने को की मिला है तो क्या कुछ और समझ में था और क्या कुछ आगे और development से लिए है देखो इसको और हमने इसको करी दिया है रियल टाइम में इसको activate करी ही दिया है और यह जो हमारा center है यह केवल इसके लिए नहीं है यात्रा के लिए यह जो उसके बाद मानली जीए कल को कोई और तराजती होती है भवान ना करें मानली जी आर्थक्विक आता है कुछ भी आता है तो वह एक normal focal point रहता है जहां से आपको information flow and information होती है तो यह center हमारे लिए उसमें भी काम हो यह जाना चाहेंगे कि इस बार तो पर वाले कि यह करम रहा कि गर्मी इतनी पड़ी तो हमने जो हैसको प्रिपॉंट कर दिया और जो छुटी स्टार्ट हुई है वह एक जुलाई से और एक जुलाई से यात्रा स्टार्ट हुई है और आप भी जानते हैं कि 15-20 दिन के बाद 15 दिन के बाद थोड़ा जातरा में कम ही आती है क्योंकि सुरू में ही ज़्यादा रश होता है तो इस हवाले से मतलब हम कह सकते हैं कि सारे चीजे हमारे favor में काम कर रही है तो हम सब की नियत और साफ है तो इसलिए उपर वाला भी साथ हमारा दे रहे है इसमें सभी लोगों ने बहुत पूरा सहयोग दिया है थोड़ी बहुत समश्याएं आती है तो लोगों ने उसको बिल्कुल सा राहा है और यह पहली बार ऐसा हुआ है कि इससे पहले भी आप लोगों ने यातरा देखी होगी मैंने तो पिछली बार के लावा मैंने ज्यादा देखी नहीं है कि जिसमें टूरिस्ट जो है वो सफर करता था जो बताया गया है मुझे और इस बार तो आपका परियतन भी है और दर्शन भी है दोनों एक साथ है